नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Tv पे। मैं पूनम आपके साथ। पाकिस्तान के बाद अब इस्लामिक देशों के संगठन ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कोऑपरेशन ने भी अयोध्या में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा की निंदा की है। मंगलवार को एक प्रेस रिलीज में OIC ने कहा, भारत के अयोध्या राज्य में जिस जगह पर पहले बाबरी मस्जिद ढाई गई थी, वहीं राम मंदिर बनाना और फिर प्राण प्रतिष्ठा होना चिंता का विषय है। OIC ने आगे कहा, हमने पिछले सेशन में विदेश मंत्रियों की काउंसिल की बैठक में भी अपना रुख साफ किया था। हम ऐसे कदमों की निंदा करते हैं जिनका लक्ष्य बाबरी मस्जिद जैसे अहम इस्लामिक स्थलों को मिटाना है। बाबरी मस्जिद वहां पाँच सदियों तक रही थी। इससे पहले पाकिस्तान ने भी बाईस जनवरी को प्राण प्रतिष्ठा के विरोध में प्रेस रिलीज जारी की थी। पाकिस्तान के विदेश मंत्रालय ने कहा था कि ध्वस्त मस्जिद की जगह पर बना मंदिर आने वाले समय में भारतीय लोकतंत्र के माथे पर कलंक की तरह रहेगा। विदेश मंत्रालय के प्रेस रिलीज में लिखा था कि भारत में बढ़ती हिंदुत्व विचारधारा धार्मिक सद्भाव और क्षेत्रीय शांति के लिए बड़ा खतरा है। ऐसा करके भारत मुस्लिमों को दरकिनार करने की कोशिश कर रहा है। सदियों पुरानी बाबरी मस्जिद को 6 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को चरमपंथियों की भीड़ ने तोड़ दिया था। अफसोस की बात यह है कि भारत के सुप्रीम कोर्ट ने न सिर्फ इसके लिए जिम्मेदार अपराधियों को बरी कर दिया, बल्कि ध्वस्त मस्जिद की जगह पर एक मंदिर के निर्माण की भी इजाजत दे दी। यह भारतीय मुसलमानों को सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक रूप से हाशिए पर धकेलने के लिए चल रही कोशिशों में से एक है। OIC इस्लामिक या मुस्लिम बहुल देशों का संगठन है। इसमें कुल सत्तावन देश सदस्य हैं। OIC में सऊदी अरब का दबदबा है। हालांकि सऊदी अरब दुनिया के उन टॉप दस देशों में भी शामिल नहीं है जहां मुस्लिम आबादी सबसे ज़्यादा है। लेकिन इस्लाम के लिहाज से मक्का और मदीना के कारण सऊदी अरब काफ़ी अहम इस्लामिक देश माना जाता है। OIC के गठन के वक्त इसका मकसद फिलिस्तीन की मदद करना और उसे इजराइल के साय से मुक्त कराना था। कश्मीर मुद्दे पर भी OIC ने ज़्यादातर पाकिस्तान का ही साथ दिया था। संगठन ने हमेशा यही कहा है कि यूएन के 1948-1950 के प्रस्ताव के हिसाब से कश्मीरियों को अपने लिए खुद फैसला करने का अधिकार मिलना चाहिए। इसी के साथ बने Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।